How to fix OnePlus 9R camera slow motion issues problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि इसे आप जो है camera slow motion issues problem solve कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों प्रॉब्लम क्या हो रहा है मैं आपको बता देता हूँ। हम दोस्तों जब स्लो मोशन रिकॉर्ड करते हैं तो वीडियो स्लो में रिकॉर्ड होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम जो है वो कुछ इस प्रकार का है। हम स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्ड तो कर रहे हैं, लेकिन रिकॉर्ड करने के बाद वहाँ पे कोई भी स्लो मोशन एड नहीं होते, वो वीडियो बस नॉर्मली रहते हैं, ठीक है। ज़्यादातर ऐसा ही होते हैं। तो अगर आपको दोस्तों कुछ इस प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, कैमरा स्लो मोशन काम नहीं कर रहा है, तो वीडियो को देखें, सॉल्यूशन को फॉलो करें, Problem Solved हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको कैमरा सेटिंग पर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको सिंपल सा सॉल्यूशन बता देता हूँ। ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पे जाइए, सी ऑल ऐप्स पर जाइए, कैमरा ओपन कीजिए और स्टोरेज पर जाके क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करके ओके कर दीजिए, ठीक है। ओके करने के बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद मेक श्योर सारे परमिशन आपका इनेबल रहे, उसके बाद बैक कीजिए। बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, स्टोरेज पर जाना है, फ्री आप स्पेस पर क्लिक करना है और स्पेस को थोड़ा सा क्लीन करना है ताकि आपका जो कैश वगैरह है वो क्लीन हो जाए। उसके बाद जाइए सिस्टम पर और सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कीजिए। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद आपका Problem Solved हो जाएगा। अगर अपडेट नहीं है तो अपडेट आने तक वेट करें या फिर मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट करके चेक कीजिए, ठीक है। अगर अपडेट नहीं है तो सेफ मोड पे रिबूट कीजिए। उसके लिए पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड करना है, पावर ऑफ के बटन पे दो सेकंड क्लिक करके रखना है और ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेगा सेफ मोड पे रिबूट हो जाएगा। उसके बाद चेक करके देखें Problem Solved हो चुका होगा। यहाँ पे दोस्तों आप ये भी कर सकते हैं कि वीडियो को रिकॉर्ड कीजिए और उसके बाद दोस्तों कोई ऐप, ठीक है, जैसे कि काइनमास्टर, तो वहाँ से भी आप स्लो मोशन उसको कर सकते हैं। <clears throat> तो वीडियो को नॉर्मली रिकॉर्ड करके भी दोस्तों हम कुछ ऐप की मदद से स्लो मोशन वीडियो बना सकते हैं, ठीक है। तो आप ये भी कर सकते हैं और नेक्स्ट सॉफ्टवेयर तक अपडेट करें, या फिर दोस्तों आप यहाँ पे मोबाइल को फैक्ट्री डेटा रीसेट भी करके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो फैक्ट्री डेटा से दोस्तों I am not sure कि आपका Problem Solved होगा या नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे दोस्तों चांसेस बहुत है उससे भी Problem Solved होने का। साथ ही साथ सॉफ्टवेयर अपडेट करोगे तो भी दोस्तों बहुत ज़्यादा चांसेस है आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो जो भी दोस्तों मैंने आपको सॉल्यूशन दिया है ट्राई करके देखें, एक ना एक सॉल्यूशन काम कर जाएगा, प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व होगा, लेकिन आपको स्टेप वाइज सॉल्यूशन को फॉलो करना है, ठीक है। अच्छे तरीके से सॉल्यूशन को फॉलो करना है, तभी Problem Solved हो जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.